जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, इस वीडियो में जानेंगे कि इस साल हरियाली तीज की पूजा के लिए शुभ मुहूर्त क्या रहेगा और आप घर पर सरल तरीके से हरियाली तीज की पूजा किस प्रकार कर सकते हैं। पूरी जानकारी के लिए अंत तक इस वीडियो के साथ बने रहें। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, sawan माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को हरियाली तीज का पर्व मनाया जाता है। इसे श्रावणी तीज या छोटी तीज के नाम से भी जाना जाता है। इस समय हर तरफ हरियाली छाई रहती है। महिलाएं इस दिन पेड़ों पर झूला डाल के झूला झूलती हैं और मधुर गीत गाती हैं। इस बार हरियाली तीज का पर्व 23 जुलाई 2020 दिन गुरुवार को मनाया जाएगा। और आपको बता दें, तीज का पर्व सुहागिन स्त्रियों के लिए बेहद खास होता है। इस दिन सुहागिन महिलाएं व्रत करती हैं और सोलह श्रृंगार करती हैं और इस दिन माता पार्वती और शिव जी की पूजा करके अपने पति की लंबी उम्र और सौभाग्य की प्रार्थना करती हैं। आपको बता दें कि हरियाली तीज का पर्व भगवान शिव और माता पार्वती के पुनर्मिलन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। और हरियाली तीज का पर्व नई विवाहित लड़कियों के लिए भी बेहद खास होता है। नवविवाहिता अपनी पहली तीज पर मायके आती हैं और इस दिन नवविवाहित महिलाओं को ससुराल की तरफ से आभूषण, श्रृंगार, वस्त्र, मेहंदी और मिठाई भी दी जाती है और महिलाएं अपने हाथों में मेहंदी लगाती हैं। और आपको बता दें कि आलता को सुहाग का प्रतीक माना गया है, इसलिए इस दिन महिलाओं को अपने पैरों पे आलता जरूर लगाना चाहिए। और इसके अलावा पूजा करने के बाद सुहागिन स्त्रियों को अपने घर के बड़े बुजुर्गों से आशीर्वाद जरूर लेना चाहिए। और कहीं-कहीं इस दिन सुहागी देने की भी परंपरा होती है। ये सुहागी सास को या किसी बड़ी सुहागिन महिला को दी जा सकती है। और खासकर हरियाली तीज के पर्व पर महिलाओं को हरे रंग की चूड़ियां जरूर पहननी चाहिए। और इसके अलावा पूजा के समय आप नई नवेली दुल्हन की तरह सोलह श्रृंगार अवश्य करें और इस दिन लाल रंग के या हरे रंग के वस्त्र पहनें। और ध्यान रखें कि इस दिन भूल कर भी काले, नीले, भूरे रंग के कपड़े ना पहनें। और इस दिन आप अपना मंगलसूत्र अवश्य पहनें, इससे आपको अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होगी। चलिए अब बात करते हैं कि घर पर आप सरल तरीके से हरियाली तीज की पूजा किस प्रकार करेंगी। सबसे पहले आप सभी पूजन सामग्री एक जगह एकत्रित कर लें। पूजन सामग्री में आप भगवान शिव, माता पार्वती और गणेश जी की प्रतिमा बनाने के लिए काली मिट्टी या बालू का इस्तेमाल करें। इसके अलावा बेलपत्र, केले के पत्ते, धतूरा, आंकड़े के फूल या पत्ते, तुलसी और समी के पत्ते, पान, सुपारी, लौंग, इलायची, जनेऊ, नए वस्त्र, इसके अलावा श्रीफल, कलश, अबीर, चंदन, घी, कपूर, दूध, दही, घी, शक्कर, पंचामृत, गंगा जल और सुहाग के सामान में चूड़ी, बिंदी, सिंदूर, बिछिया, मेहंदी, कुमकुम, कंघी, शीशा, इन चीज़ों का इस्तेमाल करें। और हरियाली तीज के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करने के बाद भगवान के समक्ष जाकर मन ही मन में पूजा और व्रत का संकल्प करें। और सबसे पहले आप काली मिट्टी या बालू के प्रयोग से भगवान शिव, माता पार्वती और गणेश जी की मूर्ति अवश्य बना लें और माता पार्वती के लिए सुहाग की सामग्री एक थाली में सजा लें। आपको बता दें कि हरियाली तीज की पूजा की विधि हर राज्य में अलग-अलग तरीके से मनाई जाती है। कहीं-कहीं तो सुबह ही पूजा करके व्रत का पारण कर लिया जाता है और किसी-किसी राज्य में पूरा दिन निर्जला व्रत किया जाता है और अगले दिन सुबह पूजन के पश्चात ही व्रत का पारण किया जाता है। तो आप अपने इलाके के हिसाब से पूजा को संपन्न करें। पूजा के लिए आप लकड़ी की चौकी पर लाल वस्त्र बिछा लें और उसे केले के मंडप या फुलेरा से सजा लें। अब सबसे पहले भगवान शिव, माता पार्वती और गणेश जी की प्रतिमा स्थापित करें। फिर कलश की स्थापना करें और भगवान को फूल माला अर्पित करें और उनका श्रृंगार करें। इसके बाद रोली, चंदन और अक्षत अर्पित करें। अब माता पार्वती को सुहाग का सामान अर्पित करें और भगवान शिव को वस्त्र या जनेऊ चढ़ाएं। इसके बाद पान सुपारी, लौंग, इलायची, बेलपत्र, धतूरा, समी पत्र आदि अर्पित करें और घर पर बनी मिठाइयों का भोग लगाएं। इसके बाद धूप दीप जलाएं और हरियाली तीज की कथा सुनें या पढ़ें। फिर गणेश भगवान जी की और उसके बाद शिव जी और माता पार्वती जी की विधिवत आरती करें। और आपको बता दें कि आप माता पार्वती की आराधना के लिए इन मंत्रों का जाप कर सकते हैं। ओम उमाय नमः या ओम पार्वते नमः या ओम शिवाय नमः, इन मंत्रों का जाप कर सकते हैं। और भगवान शिव की आराधना के लिए आप ओम नमः शिवाय या ओम महेश्वराय नमः या ओम शिवाय नमः या ओम पशुपते नमः या ओम महादेवाय नमः, इन मंत्रों का जाप कर सकते हैं। क्योंकि इस दिन रात्रि जागरण करना चाहिए। इस दिन आप भजन कीर्तन या मंत्रों का जाप करके रात्रि जागरण कर सकते हैं। फिर इसके बाद अगले दिन सुबह भगवान शिव और माता पार्वती जी की विधिवत पूजा अर्चना करने के बाद और माता पार्वती को सिंदूर अर्पित करके उसी सिंदूर से सुहाग लेना चाहिए और फिर भगवान को खीरा और हलवे का भोग अर्पित करें। इसके बाद हलवे और खीरे का प्रसाद खाकर ही
व्रत का पारण करना चाहिए।
तो चलिए अब बात करते हैं कि इस बार हरियाली तीज की पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। तो आपको बता दें कि इस बार हरियाली तीज 23 जुलाई 2020 दिन गुरुवार को मनाई जाएगी और पूजा के लिए शुभ मुहूर्त की बात करें तो हरियाली तीज यानी सावन तृतीया की शुरुआत 22 जुलाई को शाम सात बजकर तेईस मिनट पर शुरू होगी और 23 जुलाई को शाम पाँच बजकर चार मिनट तक समाप्त होगी। इसलिए इस बार 23 जुलाई की सुबह अपनी सुविधा के अनुसार पूजा करना श्रेष्ठ रहेगा। आप इसी मुहूर्त के दौरान अपनी हरियाली तीज की पूजा संपन्न करें।
तो दोस्तों, यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।